Hey guys, कैसे हो आप सब। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि product advertising कैसे होती है और उसको अट्रैक्टिव कैसे बनाते हैं Photoshop में। तो ये मैं आपको यहाँ पे दिखा सकता हूँ कि ये product जो अभी आप देख रहे हो बिफोर आफ्टर इमेजेस है, तो इसको मैं बनाऊंगा अभी Photoshop में वन बाय वन आपको बताऊंगा प्रोसेस भी कैसे होता है और कॉम्पोजिशन स्टाइल कैसे होती है कि ताकि उससे वो अच्छे से बन सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट। ये है एक Red bull का इमेज, उसको हम इमेज को काट लेते हैं। आप लोग को भी इमेज काटना पता होगा क्योंकि मेरे पिछले सारी वीडियोस में काफ़ी सारे इमेजेस मैंने काट रखे हैं। और ये अब मैं आइस क्यूब को कट कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आइस क्यूब को फटाफट कट कर रहा हूँ, भाई जल्दी हो जा, cut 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 cut. <laughs> तो ये मजाक नहीं है, बट हाँ इमेज मैंने थोड़े फास्ट कर रखे हैं क्योंकि बहुत टाइम जाता है, इसलिए मैंने इमेजेस को फास्ट तरीके से कट आउट कर रहा हूँ। और पेन टूल से ही बेस्ट फ़ोटोज़ कट आउट होते हैं, तो इसमें कोई शॉर्टकट तरीका ना अपनाए तो ज़्यादा अच्छा है एज अ प्रोफेशनल। तो यहाँ पे हम लोग पेन टूल से कट कर रहे हैं और इसको अभी थोड़ा टाइम तो जाएगा क्योंकि फ़ोटो कट आउट करने में टाइम तो जाता है, क्योंकि आपको अगर अच्छी चीज़ बनानी है तो टाइम भी आपको थोड़ा लेना पड़ेगा क्योंकि शॉर्टकट का कोई तरीका नहीं है। आजकल ज़िंदगी हर तरीके से शॉर्टकट हो चुकी है, बट आपको उसका रिज़ल्ट भी शॉर्टकट में ही मिलता है। तो art अगर बना रहे हो तो पूरे तरीके से अच्छे से बनाइए, कोई शॉर्टकट नहीं। तो ये इमेजेस हमने सेलेक्ट कर ली है और इसको सेलेक्शन ले लिया है, कंट्रोल जे फेदर डाला, थोड़ा सा सिलेक्शन, और उसे हम मास्किंग थोड़ा मेरा मिस हो गया था तो मैंने वो निकाल लिया। इमेजेस को हम बैकग्राउंड से अलग कर लिए हैं, तो ये बैकग्राउंड से ड्रैग करके फिर हम यहाँ ले गए और यहाँ पे अभी हम इसको सेट करेंगे, देखेंगे कि कॉम्पोजिशन अभी हम ट्राई कर रहे हैं कि आपको कॉम्पोजिशन पता चले कि क्या कर सकते हैं, क्योंकि आपको भी पता नहीं होता कि हम क्या करने वाले हैं। या तो हम पहले क्या करते हैं कि स्केच बनाते हैं, एक रफली स्केच बनाएंगे, रफली स्केच के थ्रू हम इमेजेस को बिठाना स्टार्ट करते हैं। बट हम यहाँ पे अभी डायरेक्ट ट्रायल एरर कर रहे हैं, देखते हैं कुछ अच्छा कॉम्पोजिशन बनता है या नहीं। फिलहाल तो अभी मुझे देखने में ऐसा लग रहा है, थोड़ा सा डाइसी लग रहा है कि ये कॉम्पोजिशन अच्छा लगेगा या नहीं लगेगा, बट फिर भी ये सब कुछ ट्राई करके ही होता है। आप अगर सीख रहे हो तो आप जब तक गलतियाँ नहीं करोगे तब तक आप सीखोगे नहीं। तो सेम फंडा यहाँ पे भी होता है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे हम देखिए अभी कॉम्पोजिशन को थोड़ा अलग कर रहे हैं, तो उसे आइस क्यूब को थोड़ा एक जैसा ना लगे इसलिए हम थोड़ा रोटेट करके कॉम्पोजिशन में कर रहे हैं, क्योंकि आप अगर रोटेट नहीं करो तो एक ही आइस क्यूब आपको रिपीटेड लगेगा। तो हम लोग यहाँ थोड़ा सा आइस क्यूब कट भी कर रहे हैं। तो ये आइस क्यूब मैंने कट कर ली है थोड़ी सी इसमें से, और इसको अभी जस्ट हम इस इमेज को हम कहीं और पे लगाएंगे। और इसको पहले तो स्मार्ट ऑब्जेक्ट करें। अगर आप प्रोफेशनली वर्क कर रहे हैं तो हर चीज़ को स्मार्ट ऑब्जेक्ट में रखें। रफ में भले आप बना सकते हैं, बट अगर आपको स्मार्ट ऑब्जेक्ट करेंगे तो आपको सुविधा ये होगी कि आपको हाई रेज इमेज आपकी क्वालिटी लूज़ नहीं होगी, प्लस कभी भी आपको हाई रेज करना होगा तो आप उसको हाई रेज भी कर सकते हो। तो ये अभी मैंने दूसरा इमेज भी एक अलग कर लिया है आइस क्यूब्स को कट करके। तो यहाँ पे मैंने ये कट करके अभी इसको भी मैं लेके जा रहा हूँ दूसरी जगह बिठाने के लिए। एक कॉम्पोजिशन बनाना है हमें कि जिसमें product बहुत अच्छे से दिखे, कॉम्पोजिशन बहुत अच्छा हो, क्योंकि product तभी बिकता है जब आप वो अच्छा दिखता है, काफ़ी सुंदर। तो यहाँ पे हम ट्राई कर रहे हैं कि हम इस Red bull product को कितने अच्छे से दिखा सके। जैसे कि आप लोग advertising में देखते हो काफ़ी सारा काम product का कि आइस हवा में उड़ रहा है, कोई कहाँ पे है, तो वो ट्राई कर रहा हूँ यहाँ पे हम कुछ अचीव करने के लिए बेस्ट। तो यहाँ पे हम देखते हैं कितना बेस्ट अचीव हो सकता है। आप भी ट्राई कर सकते हो ऐसे, बट ये सारी चीज़ें आप खुद से विजुलाइज करेंगे तो ज़्यादा बेटर है। हाँ, लेकिन सीखने के लिए पहले कॉपी करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप कॉपी करना स्टार्ट करते हो पहले तो आपको ये समझ में आता है कि आपको बनाना क्या है, फिर उसके बाद धीरे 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 विजुलाइजेशन अपनी बढ़ाइए। और यहाँ पे मैंने दूसरा इमेज लिया है जिसमें से मैंने वाटर के स्प्लैशेस कट कर रहे हैं। तो ये इमेजेस भी हम फटाफट कट कर रहे हैं, स्पीड बढ़ा दिया है <laughs> don't mind, क्योंकि कटआउट के लिए कुछ ज़्यादा बड़ा सीखने की ज़रूरत नहीं है, ये आप कुछ दिनों में भी सीख जाएंगे अगर आप फ्रेशर हो तो। अगर आप प्रोफेशनल हो तो आपको कटआउट बहुत अच्छे से आता होगा इमेज कटआउट के लिए। और यहाँ पे मैंने, आप ये देख रहे हो, ये स्प्लैशेस जो है ना, ये ब्रशेस से बनाए हुए हैं, ये स्पेशल ब्रशेस हैं। तो यहाँ पे मैंने वो ब्रशेस तो डाल दिया है और अब हम उन्हें ब्लू टोन में कलर कर रहे हैं। हर आइस क्यूब को हम ब्लू टोन में लेके जाएंगे क्योंकि हमारा जो कंटेंट है वो पूरा का पूरा जो art है वो हम ब्लू थीम में बना रहे हैं। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि सारा ब्लू करेंगे तो ये दिखने में ज़्यादा अच्छा लगेगा। अभी आप देख रहे हो आइस क्यूब वाइट होने की वजह से ज़्यादातर वही दिख रहा है हमें, तो हो सकता है art पर्पज़ से, लेकिन रियल में आइस क्यूब ऐसा होता नहीं है ब्लू में, बट art पर्पज़ से हम उसको ब्लू कर रहे हैं ताकि वो दिखने में बहुत अच्छा दिखे। तो अभी देखिए मैंने दो आइस क्यूब को ब्लू कर दिया है, सेम ब्लू हम अब सब आइस क्यूब पे चढ़ाएंगे। तो यहाँ पे हर किसी को मैनुअल काम करने की ज़रूरत नहीं है आपको। और आप यहाँ पे ब्लू जो कलर है उसके सारे लेयर एक एक आइस क्यूब पे ड्रैग करते जाइए वन बाय वन, वो ऑटोमेटिकली सारा कुछ हो जाएगा। तो ये हम सब आइस क्यूब पे धीरे धीरे ड्रैग कर रहे हैं।
एक एक करके आप देख रहे होंगे कि कलर कितने अच्छे से हर आइस क्यूब पे मेल्ट होता जा रहा है। और उसके बाद आप जब फाइनल रिजल्ट देखोगे ना तो आपको बहुत अच्छा लगेगा कि हाँ, ये कुछ ऐसा product advertising वाला जो क्वालिटी है वो आपको मैं दे रहा हूँ। यहाँ पे सिर्फ ऊपर ऊपर से बातें नहीं, डिटेल्स में बातें हो रही हैं। आप एक एक लेयर समझोगे कि कैसे बना है। अगर आपको ये ब्रशेस चाहिए तो मुझे ज़रूर कमेंट्स में करना, मैं आपको पर्सनली मेल कर सकता, मैं सबको दे नहीं सकता। जो प्रोफेशनल है वही करे, क्योंकि ब्रशेस भी यूज़ करना थोड़ा टेढ़ा खीर है, तो वो आप धीरे धीरे सीखोगे। एक बार जब ब्रशेस यूज़ करना सीख जाओगे, स्पेशल अगर आपको लगे तो मैं ब्रशेस यूज़ करने के ऊपर आपको मैं एक क्लास लूँगा जिसमें आपको मैं ब्रशेस कैसे यूज़ करते हैं, सही तरीका क्या है हर ब्रश का यूज़ करने का, वो मैं बताऊँगा आपको। फ़िलहाल तो यहाँ पे हम अभी सारे कलर्स को ट्रैक कर रहे हैं हर एक आइस क्यूब के ऊपर। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट अभी हो गया है दो, I think 2 या 3 आइस क्यूब बचे हुए हैं, तो उन्हें भी हम फटाफट कर लेते हैं। और आप एक चीज़ ध्यान दिए हो कि हम लोगों ने जो ये बबल्स क्रिएट किया है ना, ये बबल्स ये डिटेल्स में है और इसका फ्लो आप देख रहे हो, ऐसा लग रहा है कि जो Red bull का केन है वो टॉप से नीचे आ रहा है, तो उसका सारा फ्लो ऊपर जा रहा है। तो आपने हमेशा देखा होगा पानी में जब भी कोई चीज़ छोड़ो तो उसके साथ जो बबल क्रिएट होता है वो ऊपर के साइड जाता है। तो पर्सपेक्टिव का, lighting का बहुत ध्यान देना चाहिए। यहाँ पे भी हमने काफ़ी ध्यान दिया है उस चीज़ का, बट अगर इनकेस थोड़ा मोड़ा ऊपर नीचे हुआ हो तो उसके लिए मैं सॉरी यार, क्योंकि जब हम यूट्यूब के लिए वीडियोस बनाते हैं तो थोड़े थोड़े मोड़े डिटेल्स मिस कर जाते हैं। तो बट प्रोफेशनली हम ऐसा नहीं करते हैं, हमें 101% डिटेल्स देखना होता है। बट फिर भी इंसान है, एरर तो होगा ही। बट अभी देखो, अभी हम थोड़ा सा पीछे ग्लो डाल रहे हैं ताकि product और अच्छे से दिखे। और ये थोड़ा सा स्मोकी फील भी देंगे, जो आइस में हल्का सा स्मोक डालेंगे तो वो थोड़ा सा ड्रामा आ जाता है। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा स्मोक को मास्क कर लिया है। मास्क करने के बाद थोड़ा सा इसको राइट साइड शिफ्ट किया है। राइट साइड शिफ्ट करके थोड़ा सा और मास्क कर रहे हैं, क्योंकि मास्क भी आपको मैंने पिछले काफ़ी सारे वीडियोज़ में मास्क बताए हैं कि मास्क कैसे करते हैं, क्योंकि बहुत लोग होते हैं डायरेक्ट इरेज कर देते हैं। तो इरेज में क्या होता है कि वो आपका मास्क निकल जाता है और आप दोबारा फिर उसको निकाल नहीं पाते। और यहाँ पे अभी हम लोग फिर से स्मोक ट्राई कर रहे हैं, कुछ नया स्मोक देखते हैं, कुछ अभी ट्राई कर रहे हैं हम, कोई फिक्स नहीं किया है कि नहीं यही स्मोक मुझे डालना है, बट फिर भी देखते हैं, अगर अच्छा लगा तो हम रखेंगे, नहीं तो फिर हटा देंगे।
क्योंकि ये सब चीज़ें डिपेंड करती है। आप एक बार में डिसाइड नहीं कर सकते हो कि ये स्मोक अच्छा लगेगा या फिर ये लगेगा। हमेशा आपको रफली ट्राई करना पड़ता है कि ये स्मोक अच्छा लग रहा है या नहीं लग रहा है। हम ब्लर करते हैं फिर भी देखते हैं, अगर कुछ अच्छा लगता है तो ठीक है, नहीं तो हम इसे तुरंत डिलीट कर देंगे। हाँ, तो हमने हटा दिया इसको। और अब देखते हैं कि इसमें और क्या कर सकते हैं। तो हम अभी थोड़ा सा Red bull का कलर टोन चेंज कर रहे हैं सेलेक्टिव कलर से, बट उसमें थोड़ा सा वो जो रेड टोन दिख रहा था उसे हम हटाना चाहते हैं, बट वो भी ट्राई कर रहे हैं। हाँ, अभी थोड़ा कम हुआ है। अभी देखिए थोड़ा सा मुझे लगता है कि कुछ और करना चाहिए। तो अभी हम ब्लू, ये आप आइज देख रहे हैं जो फोरग्राउंड में काफ़ी ऊपर है, तो उसे हम थोड़ा ब्लर कर रहे हैं because the depth दिखनी चाहिए। जैसे हम कैमरे से फ़ोटो खींचते हैं तो तभी हमें आसपास की जो सबसे नज़दीकी चीज़ होती है वो ब्लर होती है, हम जिस पे फोकस करते हैं वही क्लियर होता है। तो सेम थिंग यहाँ पे कर रहे हैं, क्योंकि डेप्थ नहीं आएगा तो आपका creative पूरा का पूरा फ्लैट लगेगा। और अभी हम थोड़ा सा ब्लैक इसमें से निकाल रहे हैं, सेलेक्टिव कलर में ब्लैक सेलेक्ट कर लिया है, तो वहाँ से हम ब्लैक निकाल के काम कर रहे हैं। तो गाइज आप इतना समझना कि चीज़ें रियलिस्टिक लगने के लिए आपको रियलिस्टिक टाइप से सोचना पड़ता है कि lighting क्या होगी, डेप्थ क्या होगा, कलर टोन क्या होगा, क्योंकि ये पूरा का पूरा कॉम्बिनेशन मिला के ही एक बेस्ट art बना सकते हो आप। अब हम यहाँ पे कैमरा रॉ में जा रहे हैं। कैमरा रॉ में थोड़ा सा डिटेल्स निकालेंगे, कलर सेट करेंगे। आप यहाँ देखते हो कैमरा रॉ एकदम रॉ इमेजेस जैसे होते हैं ना, उसके ऊपर क्वालिटी के लिए edit किया जा सकता है। तो कैमरा रॉ में हर कुछ चीज़ें बहुत अच्छे से डिटेल्स में की जाती है, एक एक कलर के ऊपर आप टारगेट कर सकते हो। देखो इसमें तो अभी जो पहले रेड दिख रहा था वो मैंने पिंक और पर्पल जैसा वो भी निकल गया है, और अभी यहाँ प्रॉपर ब्लू दिख रहा है। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि अब भी थोड़ा सा और अच्छे से एनहेंस लग रहा है ये चीज़ कलर। तो हमने थोड़ा थोड़ा चीज़ें हटाई है यहाँ पे सेचुरेशन में से, और अभी हम ह्यू में भी जा रहे हैं, थोड़ा सा ह्यू भी देख रहे हैं। यहाँ पे पूरा का पूरा आप खेल सकते हो इस चीज़ को। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन बनता है कलर्स का, काफ़ी अच्छे से दिखने में बहुत बढ़िया। अभी की देखिए एकदम फ्लैट रेड ब्लू था, बट अभी देखो क्या सही अब डेप्थ में आपको समझ में आ रहा होगा। तो आप बिफोर आफ्टर करके देख सकते हो कि यहाँ पे कैसा दिख रहा है गाइस। तो अब ये इमेज कंप्लीट हो गया है, आप देख सकते हो कि कितना अच्छे तरीके से दिख रहा है। तो यहाँ पे अपना वीडियो हम ख़त्म करते हैं। ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, bye bye.